नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आपको कमर दर्द की प्रॉब्लम्स है, कमर में हमेशा आपको दर्द बना रहता है, कमर से जो दर्द होता है वह स्टार्ट होता है और रेडिएटिक टाइप ऑफ पेन होता है। कमर दर्द से जब भी दर्द स्टार्ट होता है वह दर्द चलते हुए नीचे की ओर आता है, एड़ियों तक आपको दर्द बना होता है, इलेक्ट्रिक लाइक पेन होता है, असहनीय दर्द आपको होता ही रहता है और कमर में भी दर्द बना रहता है। जो एल फोर एल फाइव जो डिस्क है उसमें बल्जिंग होने लगी है, वहां की नसों में दबाव आने लगा है। इस टाइप का जो दर्द आपको बन, बना रहता है, आपकी पिंडलियों में हमेशा दर्द बना रहता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं चार ऐसी homeopathic medicine जिसके रिजल्ट्स काफी बेस्ट है। इस medicine का यूज sciatica में भी किया जाता है, जिनको लंबर स्पॉन्डोलाइसिस की प्रॉब्लम्स हो गई है उस कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। जिन लोगों को कमर में हमेशा दर्द बना रहता है उस कंडीशन में भी इस medicine का यूज किया जाता है। जिनको भी कमर में दबाने से, मालिश करने से रिलीफ आ जाता है उसमें भी इस medicine का यूज किया जाता है। देखिए, sciatica एक ऐसी कंडीशन, मेडिकल कंडीशन होती है जो हमारी एल फोर एल फाइव जो डिस्क होती है वहां से साइटिक नर्व निकलते नीचे की ओर पैरों तक जाती है और यह लेफ्ट साइडेड और राइट साइडेड दोनों तरफ होती है। जब इसमें सूजन आने लगती है या किसी तरह का दबाव होने लगता है तो sciatica की कंडीशन डेवलप होने लगती है। यहाँ महिलाओं के लिए भी medicine काफी इफेक्टिव है। जो घर में महिलाएं हैं जो बाहर नहीं जाती है, जिनमें विटामिन डी की कमी प्रेजेंट है, जिनमें कैल्शियम की कमी प्रेजेंट है और हमेशा कमर दर्द की शिकायत उनके बॉडी में बनी रहती है, तो यह उनके लिए काफी इफेक्टिव medicine है। आज के इस वीडियो में मैं इस बात को बताने वाला हूं जो medicine, इस medicine का यदि आप यूज करते हैं तो रिजल्ट्स काफी अच्छे आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह से वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरुआत में ही मैंने आपको बता चुका है कि क्या-क्या आपको डिजीज देखने को मिलेगी जिसमें आप इस medicine का यूज कर सकते हैं। मैंने आपको सिम्टम्स भी बताते चले हैं कि यह जो दर्द होता है वह रेडिएटिक टाइप ऑफ पेन होता है, कमर में हल्का हल्का दर्द आपको हमेशा बना रहता है, इलेक्ट्रिक लाइक पेन होता है, जो हमारी काफ मसल्स होती है, जो हमारी पिंडलियां होती है उसमें भी दर्द बना रहता है, असहनीय दर्द होता है, कभी सिटिंग लाइक पेन होता है, बहुत सारा यदि आपको दर्द हमेशा बना रह रहा है तो आप इस medicine का यूज कर सकते हैं। पहली medicine आती है दोस्तों नेफेलियम। मैं आप पिक्चर लगा देता हूं, आप देख लीजिए, हिंदी में लिख देता हूं। नेफेलियम थर्टी medicine आती है, थर्टी पोटेंसी में आपको यूज करनी है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को यूज करनी है। जब भी आप इस medicine का यूज करेंगे तो आपको आधा घंटे पहले खाने के या आधा घंटे बाद खाने के यूज करना है, या सुबह खाली पेट यूज करें तो आपके लिए ज्यादा बेटर है। जीभ में टंग डोज आपको इस मेडिसिन को लेना है। तो इससे क्या होता है कि कमर में यदि इलेक्ट्रिक लाइक पेन हो रहा है, नस में कोई प्रॉब्लम्स हो रही है, या एल फोर एल फाइव जो हमारी डिस्क है उसमें कोई प्रॉब्लम्स हो रही है, स्पोंडोलाइसिस की प्रॉब्लम्स है, तो उसमें यह इसका विशेष महत्व होता है। यह बहुत ही अच्छा काम करने वाली मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन आती है दोस्तों कोलोसिंथ। कोलोसिंथ बहुत ही अच्छा काम करती है। कमर दर्द के केस में इसका विशेष महत्व हमें देखा गया है। जब भी कमर में दर्द होता है या साइटिक का दर्द होता है तो कमर में ऑयल लगाया जाता है तो रिलीफ होता है। कमर को दबाया जाता है या गर्म कपड़ों से सेका जाता है तो रिलीफ होता है। उनके लिए यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यह अक्सर कर महिलाओं में यह बहुत देखा गया है। तो इस तरह की कंडीशन यदि देखी जा रही है तो कोलोसिंथ इसके लिए बेस्ट मेडिसिन होती है। यह हमारे काफ मसल पेन के लिए भी बेस्ट मेडिसिन होती है। जब भी हमारी पिंडलियां दर्द करती है तो उसे हम दबाते हैं तो दबाने में हमें रिलीफ होता है, मालिश करने में हमें रिलीफ होता है और गर्म कपड़े में सेकने से रिलीफ होता है। तो ये हमारे लिए बेटर सबसे अच्छी मेडिसिन होती है। यदि आपको स्लिप डिस्क की भी प्रॉब्लम हो गई है, वहां पे बल्जिंग हो रही है, तो भी आपके लिए यह बेस्ट मेडिसिन है। ओनली फॉर 200 पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह टंग डोज आपको लेना है और चार बूंद से आपको आपको इस मेडिसिन को टंग डोज लेना है। नेक्स्ट थर्ड थर्ड नंबर पे मेडिसिन आती है मैकफॉस। मैं आप पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे देख लीजिए। सेम कोलोसिंथ के ही पूरे सिम्टम्स में हमें देखने को मिलते हैं। तो कोलोसिंथ और मैकफॉस दोनों ही जब भी आप एक साथ यूज करते हैं तो रिजल्ट्स बेटर से बेटर आपको मिलते हैं। तो ये दोनों मेडिसिन आपको एक साथ यूज करनी है, नेफेलियम मेडिसिन आपको अलग से यूज करनी है। तो ये दोनों एक साथ जस्ट आप साथ में यूज कर सकते हैं क्योंकि दोनों के सिम्टम्स में बेस्ट होते हैं। मैकफॉस में हमें यह डिफरेंस देखने को मिलता है, ये नसों के दर्द में बहुत ही अच्छा काम करती है। यह ज्वाइंट पेन में भी बहुत ही अच्छा काम करती है, स्मॉल ज्वाइंट में भी बहुत ही अच्छा काम करती है और बिग ज्वाइंट में भी मैकफॉस का विशेष रोल हमें देखा गया है। और यह मसल्स के दर्द में भी बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको मसल्स का दर्द कहीं भी हो रहा है, चाहे शोल्डर पेन भी आपको हो रहा है, तो यह पूरा कवर करके चलती है मैकफॉस। यह विशेष रोल हमें इसमें देखने को मिलता है। तो 200 में आप मिक्सचर करके यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों जिसका नाम है आर्निका मोन्टाना। आर्निका मोन्टाना बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी, भी नसों में कहीं भी प्रॉब्लम्स हो रही है तो नशे को नसों के दर्द को ठीक करने के लिए या नस में कभी भी सूजन आने लगी है, नसों में यह इसका विशेष महत्व देखा गया है। यदि नसों में दर्द है, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो गई है, बल्जिंग की प्रॉब्लम हो गई है, साइटिका की प्रॉब्लम हो रही है, या कमर में आपको हमेशा दर्द बना रहता है, शोल्डर में आपको हमेशा दर्द बना रहता है, तो आर्निका मोन्टाना क्या बहुत ही अच्छा काम करती है। विशेषकर इसका डोज सबसे महत्व होता है कि डोज हम किस पोटेंसी में यूज करें, तो इसके रिजल्ट 200 पोटेंसी में बेस्ट हमको देखने को मिलते हैं। जब भी हम स्टार्ट करें तो 200 पोटेंसी से ही स्टार्ट करें, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को सुबह सुबह खाली पेट लें। जब यह 200 पोटेंसी में रिजल्ट्स ना दे तब हमें वन एम पे जाना चाहिए, नहीं तो 200 पोटेंसी से ही हमें स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि पोटेंसी बहुत ही महत्व रोल इसका होता है homeopathic में। तो 200 पोटेंसी में लीजिए और यह medicine कम से कम दो महीने तक आप सेवन कर सकते हैं। दो महीने तक सेवन करते हैं तो आपका दर्द जो है पूरी तरह से चला जाता है। नेक्स्ट medicine आती है दोस्तों एकोनाइट नेपेलस। एकोनाइट नेपेलस 30 पोटेंसी में यूज की जाती है। इसका विशेष रोल कमर दर्द के लिए हमें देखने को मिलता है। जब भी आप ठंडी हवा में जाते हैं तो कमर दर्द स्टार्ट हो जाता है, गर्म हवा में जाते हैं जब भी आप वेदर चेंजेस होता है तब आपको दर्द की शिकायत होती है। तो एकोनाइट एक्यूट कंडीशन में बहुत ही अच्छा काम करती है। या फीवर के केस में आपने सुना होगा बहुत ही अच्छा काम करती है, पर यह हमारी बॉडी की दर्द के लिए, ज्वाइंट के दर्द के लिए इसका विशेष महत्व हमें देखने को मिला है। तो एकोनाइट यूज करना है आपको थर्टी पोटेंसी में, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम। ये टोटली पांच medicine है, एक साथ ली जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। और जब भी एक से अधिक medicine आप यूज करें तो 10 मिनट के गैप में कर सकते हैं। कोलोसिन मैकफॉस एक साथ ली जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको दर्द की जो शिकायत है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि किसी चीज की कमी है बॉडी में तो वह भी धीरे धीरे करके पूरी हो जाएगी। आप सप्लीमेंट्स यूज कर सकते हैं। विटामिन डी की यदि आपकी बॉडी में कमी है तो विटामिन डी के सप्लीमेंट्स आप ले सकते हैं। कैल्शियम की कमी है तो कैल्केरिया फॉस बारह एक्स में चार चार गोली सुबह दोपहर शाम साथ में ऐड कर ले तो रिजल्ट बहुत ही अच्छे आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो लाइव क्लिनिक में आप पूछ सकते हैं। यदि किसी बीमारी से आप सफर कर रहे हैं, ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई, स्क्रीन में WhatsApp number देते थे, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए जय भारत, वंदे मातरम।